सोशल मीडिया पर मशहूर यूट्यूबर elvishyadav noidapolice की गिरफ्त में है। सांपों के जहर की कथित खरीद और फरोख्त मामले में उसे अरेस्ट किया गया है। पूछताछ में उसने आरोप भी कबूल कर लिया और बताया कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रेव पार्टियों में मिल चुका था। उस पर आरोप था कि वह पार्टियों में सांप और सांपों के जहर की सप्लाई करता था। elvishyadav ने कबूल किया कि नवंबर में गिरफ्तार किए गए आरोपियों के साथ उसका संपर्क था और उनसे जान पहचान भी थी। noidapolice ने एल्विश को सत्रह मार्च की शाम को गिरफ्तार किया है। कुछ महीने पहले उसे एक रेव पार्टी में देखा गया था, जहां वह अपने दोस्तों के साथ कथित रूप से दुर्लभ सांपों को गलों में डालकर डांस पार्टी कर रहे थे। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासन हरकत में आई। noidapolice ने elvishyadav के खिलाफ उनतीस N D P S act के तहत केस दर्ज की है। इस कानून के तहत तब कार्रवाई की जाती है जब कोई ड्रग्स से जुड़ी साजिश शामिल हो या मामला ड्रग्स की खरीद फरोख्त से जुड़ा है। मसलन इस कानून के तहत सजा पाने वाले दोषी को जमानत मिलना आसान नहीं होता। elvishyadav को फिलहाल चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। उसने पिछले साल तीन नवंबर को नोएडा सेक्टर इक्यावन स्थित एक बैंक्वेट हॉल में सांपों का जहर मुहैया कराया था। फॉरेंसिक टीम ने भी इसकी पुष्टि की थी। elvishyadav और छह अन्य लोगों पर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट और I P C की धारा एक सौ उनतीस ए के तहत केस दर्ज किया गया था। elvishyadav से पहले भी पूछताछ हुई थी, लेकिन पुलिस ने उसे तब गिरफ्तार नहीं किया था। India twenty four into seven live T V के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।